नमस्कार, मैं हूं राहुल शर्मा, आप देख रहे हैं S P N nine news. स्वागत है आप सभी का आज की बड़ी खबर में। और बड़ी खबर की शुरुआत मैनपुरी से। मैनपुरी में होने वाले उपचुनाव से पहले बीजेपी और समाजवादी पार्टी ने अपने दोनों कैंडिडेट को उतार दिया। समाजवादी पार्टी ने एक और जहां डिंपल यादव पर बड़ा दांव खेला है, वहीं दूसरी खबर यह सामने आई है कि बीजेपी ने रघुराज शाक्य को उतार दिया है। रघुराज शाक्य और डिंपल यादव के बीच में क्या टक्कर की लड़ाई देखने को मिलेगी या बहुत आराम से रघुराज शाक्य उतर जाएंगे? जातिगत समीकरण से अगर देखें तो जातिगत समीकरण ये बता रहा है कि बीजेपी ने डिंपल यादव को चुनाव से पहले बुरी पटखनी दे दी है। जी हां, समाजवादी पार्टी ने डिंपल को उतार कर कहीं गलती तो नहीं कर दी है। दरअसल डिंपल यादव पर भरोसा जता रही समाजवादी पार्टी शायद ये भूल रही है कि कन्नौज और कई बड़ी सीटों से डिंपल चुनाव हार चुकी हैं। ये वो सीट रही हैं जो समाजवादी पार्टी की मेन सीट मानी जाती थी, जिन पर समाजवादी पार्टी का दबदबा था। अभी की जो तस्वीर निकलकर सामने आ रही है वो बहुत बड़े हद तक ये बता रही है आने वाले वक्त में सबसे ज्यादा जो नुकसान है वो किसी और को नहीं, शायद समाजवादी पार्टी को होने वाला है, क्योंकि बीजेपी जाति की राजनीति खेलना बहुत बेहतर तरीके से जानती है। बीजेपी इस बात को समझती है कि जातिगत राजनीति करते हुए कैसे अपने कैंडिडेट को खड़ा किया जाए। और मैनपुरी की बात करें, यादवों के बाद दूसरा नंबर शाक्य समुदाय का आता है। शाक्य समुदाय जिसकी आबादी लगभग तीन लाख से ज्यादा है। माना यह जा रहा है कि शाक्य समुदाय पर जातिगत कार्ड खेलकर एक और जहां भाजपा ने चारों खाने समाजवादी पार्टी को चित कर दिया है, तो वहीं दूसरी तरफ समाजवादी पार्टी की मुश्किलें लगातार बढ़ती चली जा रही हैं। अब देखना यह होगा कि आखिरकार इस उपचुनाव में जीत और हार किसकी होती है। लेकिन अभी की जो तस्वीर निकलकर सामने आ रही है, अभी के जो हालात दिखाई दे रहे हैं, वो साफ सीधे तौर पर यह बता रहे हैं कि आने वाले वक्त में भाजपा को बड़ी जीत तो मिलती नजर आ रही है, लेकिन सबसे ज्यादा और बड़ा जो नुकसान है वो बीजेपी को हो रहा है। तो क्या आने वाले वक्त, माफ कीजिएगा, सबसे बड़ा नुकसान समाजवादी पार्टी को हो रहा है, तो क्या मैनपुरी जैसी सीट भी समाजवादी पार्टी के हाथ से निकलने वाली है और इसका जो बड़ा खामियाजा है वो अखिलेश को उठाना पड़ेगा? आज के लिए इतना ही, आपसे फिर दोबारा मुलाकात होगी, तब तक के लिए इजाजत दीजिए, नमस्कार।